नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत हैं दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical Drawing पर है और ये Electrical Drawing का Part 10 है दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे की किस प्रकार से Electrical Drawing को पढ़ते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक सरकित डागराम को डो किया गया है ठीके, यहाँ पर लिखा हुआ है Fan 1 का Control Circuit उसके बाद Fan 2 का Control Circuit और Pump का Control Circuit दोस्तों, ये जो तीनों सरकित डागराम है इसी सरकित डागराम को आज हम पढ़ना सिखेंगे दोस्तों, ये जो आप सरकित डागराम देख रहे हैं इसको मैंने अपने माइंड से डो किया हूँ दोस्तों, इस सरकित डागराम को किस पराद से डो किया गया है यदि आप सीखेना चाहते हैं तो आप Electrical Drawing के Part 6, Part 7, Part 8 और Part 9 को देख लिजिएगा उन सभी वीडियो में इस सर्कित डागराम को डो किया गया है दोस्तों, उन सभी वीडियो का लिंक में इसक्रिप्सन में देनुगा आप वहाँ पे कलिक करके देख सकते हैं तो अचलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पर Power Circuit पे ये हमारा बसबार हुगा है जिसमें नूटल सप्प्लाई, आरफेस, वाई फेस और बी फेस है, ठीक है? अब जो हमारा बसबार है उसमें सामने एक वायर को कनेक करके हमने एक फ्यूज के साथ कनेक कर दिया ठीक है? दोस्तों आज की वीडियो में जितनी भी सिम्बोल ठीक, दोस्तो, यदि आप electrical drawing पढ़ना चाहते हैं, तो आपको electrical symbol का knowledge अवस्यक है, यानि कि आपको यदि electrical symbol का knowledge नहीं है, तो आप electrical drawing नहीं पढ़ सकते हैं, ठीक, दोस्तो, तो आप electrical symbol को एक बार जरूर देख लीजिएगा, दोस्तो, electrical symbol पर मैंने एक वीडियो बनाये था, उस आप देख सकते हैं उसका लिंक में description में दे दूँगा ठीके दोस्तों अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किये थे कि हमारा जो बस बार था उसमें से एक वार्गू करने करके एक जो हमारा फ्यूज है उसके औरग कर लाइः कर दीअब यहाँ सिमबोल का मतलब क्या होता दोस्तों देख लीए में चले जाती है और और रिले के बाद में एक पावर केवल के द्वारा मोटर में चली जाती है ठीके दोस्तों सेम टू सेम बाकी दो मोटर के लिए भी किया गया है ठीके दोस्तों आप जो हमारा कॉंटेक्टर ही यह वाली ठीके अब इसको चालू और बंद करने के लिए हम क वार जरूर रिवाइस कर लीजिएगा इससे ही बिनिफित यह होगा कि आप दुबारा इलेटिकल सर्कीट किस प्रकार से पढ़ते हैं उसको कभी नहीं भूलोगे तो प्रीज उसको डाउनलोड करके एक वार रिवाइस जरूर कर लीजिएगा चलिए आगे वरते हैं दोस्तो अब देखिए ये जो सर्कीट ड्राइगराम है किस वगाष से ड्रो किया गया उसके बारे में देखे लेते हैं ये जू किया गया वो इंस कोणनेक्टर को चालू करने के लिए किया एक अब शर्कार कॉरह करने के लिए बहूस सारे इंह De alignment कोणेक्टर इस्तेम्हाल किया गय तो आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ है OL1 ठीक है तो सबसे पहले हम पावर सरकुट को देखते हैं तो देखें यहां पर हमारे पास OL1 है यानि कि फेन 1 मोटर जो था हमारा उसके प्रोटक्शन के लिए जो ओवर लगाया गया था उसका NC कॉंटेक हमने यहा अब यह जो ओवर रिले इसके आउटगुइन टेमिनल से एक वायर को करने करें करने कर दिया अब जो सबीस्टार से तीन वाय जा रहे हैं एक तो इस अजलरी कॉंटेक्ट में जा रही है और तीसरा है इस टार्ट पूश्ट कॉंटन में जा रही है ठीक दोस्तों यहां इसमें पाउर्ट सप्लाई नहीं आप आए गा क्यों किया यहां पर यहां से प्लो और इसलिए यहां पर चाहते हैं तो क्या होगा तरफ यहां से प्लो मैं चले जाएगए और यहां तक आजाए इन दो पविन्ट पर अजाएगी अब दोस्तो यहां पर हमें कैसे माल oper यह 'RE यहां पर बीजिक यह जो सिंबबरन का सिंबोल से को होना अवस्यक है एन यहां पाइटीकल में हम साबसे य। जो सिंबोल स्ब्सक्राइब को डानले तक अठनल्यो में तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ, उस वीडियो को आप देखके सीख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीके दोस्तों, आप देखिए, यह जो हमारा कोंटेक्टर था, इसमें पाओर सप्लाई आने के बाद, इसके जितने भी क्वाटेक्ट होंगे, वो चेंज होते है ठीके दोस्तों, आभी देखिए, यह जो क्वाटेक्टर था, वो हमारा पाओर कॉंटेक्टर है, ठीके, यान हि हमारा जो fan 1 था उसको चालू करने के लिए इस contactor को चालू करना पड़ता है यानि कि इसके कोई में power supply आते ही हमारा जो motor था वो चालू हो जाएगा ठीक है अब यह जो contactor है इसके उपर में 4 contact है ठीक है 3 NO contact और 1 NC contact ठीक है अब इन 4 contact को कहां उप्यों किया गया है तो उसका location यहाँ पे लिखा गया है ठीक है अब देखिए हाँ पे यहां पर लिखा है 3F, ठीक है, 3 कौन सा है यह नंबर स्रीज में लेकिया, और F यहां पर दिखिए ठीक है, अब यहां पर होगे हमारा 3F, तो यहां से 3 लेकर आईए, और यहां से F लेकर जाएए, ठीक है, अब इन दोनों को जब आप मैच करेंगे, तो आपको मिलेगा यहां यहां पे के लन का 13 handful 30С अब यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ है यह जो सनु WITH यहां पर दोस्तों अब जो contactor है वो off नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि power supply यहां से continuously flow होते रहेगा, अब यहां पे एक nc contact यूज किया गया, अब यह कब operate होगा, तो देखिए, यहां पे लिखा हुआ है k2 contactor का, यानि कि यह जो nc contact है, वो k2 contactor का उप्योग किया गया, ठीके, अब यह k2 contactor कह यहां पर है, तो देखिए, यहां पर location लिखा गया है, 2-3J, यानि कि page 2 पर 3J इसका location है, तो हम page 2 पर चलते हैं, ठीके, 3J को जब हम mix करते हैं, तो देखिए, यहां पर हमारा contactor मिल गया, k2, ठीके दोस्तों, अब यह जो contactor था, इसका nc contact यहां पर यूज किया गया है, ठी दोस्तों, यहां से फ्लो होते रहेगी, तो ब्रेक हो जाएगा, ठीके, और इसको चालू करने के लिए, यहां पर एक start push button लिया गया है, यानि कि यह जो हमारा start push button है, यहां इसको प्रेस करते हैं, तो हमारा यह वाला contactor चालू होगा, ठीके, अब यह किसका है, तो यह किसका दोस्तों, देखे, 1-2J लिखा, यानि कि यह हमारा page number 1 था, उसके 2 और J, यानि कि यह जो contactor है, इसका NC contact यहां पर यूज किया गया है, यानि कि K1 को और K2 को आपस में interlock किया गया है, इसका benefit क्या होगा, दोस्तों, देखे, यह क्या होता है, इंटर locking होता है, यदि एक contactor on ह तो दुसरा contactor on नहीं हो पाईगी, ठीक है, इसलिए हम क्या करते हैं, यहां पर दोस्तों, देखे, यह जो contactor है, इसका NC contact, दुसरे contactor के सर्कित में कनह कर देते हैं, ठीक है, अब क्या होगा, यदि यह हमारा contactor चालू है, तो इस contactor को चालू नहीं हो सकता है, ठीक है, अब यह जो हमारा k2-a है, वो इसका location क्या है, तो देखे, यहां पर लिखा है 2-7j, ठीक है, यानि कि page number 2, 7j इसका location है, तो यह हमारा page number 2 है, और 7j, ठीक है, k2-a मिल गया, ठीक है, अब इस contactor के operate होने पे, यह वाला no contact NC बन जाएगा, और NC बनने पे क्या होगा, पाउर है, वो कैसे operate होगा, ठीक है, तो इस contactor को operate करने के लिए, इस overload relay का inner contact को NC बनना पड़ेगा, यानि कि हमारा जो fan 2 है, वो trip होता है, यानि कि overload relay पे trip होता है, तो क्या होगा, power supply यहां से flow होते हुए, इस contactor में आएगी, और इस contactor के चालू होने पे, हमारा जो fan 1 है, वो start हो जा पड़ेगा, ठीक है, अब आगे बरते हैं, अब यहां पे एक NC contact है, ठीक है, यह जो NC contact है, 21 और 22 नमर टर्मिनल वाली, उसका उपयोग कहां किया गया है, तो देखिए, यहां पर लिखा हुआ है, 2-3H, यानि कि page नमर 2, 3H, इसका location है, ठीक है, तो देख लेते हैं, कहां पर पर, तो यह हमारा page नमर 2 है, और 3H, ठीक है, ठीक है, तो इसके बारे में मैंने बताया था, कि यह इंटर लोकिंग के लिए उपयोग किया गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो इसके बारे में हम ज्यादा बात नहीं करते हैं, ठीक है, आप देखिए, यहां पर तीस्रा contact कहा यूज के गया, तो यह दिखिए, 1-9C, यह जो एनो contact है, उसका उपयोग, page नमर 1 पर, और 9C, लोकेशन पर उपयोग किया गया, ठीक है, तो यह हमारा page नमर 1 तो है, ठीक है, 9C, तो यहां पर हमारा 9 हो गया, और C यह वाली हो गया, ठीक है, इन दोनों को मैच करेंगे, तो यहां पर हमारा एनो contact मिल जागा, 33 और 34 नमर टर्मिनल वाली, ठीक है, यहां पर ओल्ली लिखा हुआ है, K1 का, यानि कि यह जो एनो contact है, वो K1 contactor का है, ठीक है, यानि कि इस contactor का है, ठीक है, अब इस contactor के outgoing में हमने एक indication lamp को connect किया है, यहां पर लिखा भी हुआ है, कि on indication lamp क जला देगा, यानि कि गुलो कर देगा, ठीक है दोस्तों, जिस से हमें पता चलेगा कि हमारा जो motor है, वो on हो चुगी है, ठीक है दोस्तों, अब यहां पर एक NC contact का भी उपयोग किया गया है, यह उपयोग किया गया है, यहां से power supply डारेक आ रहा है, ठीक है, और यहां पर NC contact है, तो power supply का सीधे flow होते रहेगा, और इस indication lamp में जाएगा, यानि कि हमारा जो motor है, वो बंद रहेगा, तो यह indication lamp जलेगा, और यह indication lamp जलेगा, तो हमें पता चलेगा कि हमारा जो motor है, वो off है, यानि कि fan one off है, ठीक है दोस्तों, अब जैसे यह जो contactor है, वो on होती है, तो क्या ह होगा, यह NC contact, एनो बन जाएगा, और एनो बनने पर क्या होगा, पाउर सप्लाई ब्रेक हो जाएगा, तो पाउर सप्लाई यहां से आगे flow नहीं हो पाएगा, तो यह जो indication lamp जल रही थी, वो off हो जाएगी, ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर जो NO NC contact था, उसको हमने देख ल यानि कि page number 1 पर है, page number 1 already हमारा open है, ठीक है, तो 4J, यानि कि location हमारा 4 और J, यहाँ पर, ठीक है, आप यहाँ पर लिखा हुआ है, K1-A2, आप यहाँ पर match कर सकते हैं, K1-A2, यानि कि यह जो NC contact है, वो इस अजलरी contactor का है, ठीक है दोस्तों, अब यह जो हमारा अजलरी contactor है, इसका 41 और 42 नमर्टर्मनल है, यानि कि यह वाला NC contact, उसका उपयोग यहाँ पर किया गया है, ठीक है दोस्तों, अब यह जो NC contact है, कब operate होता है, उसके बारे में भी देख लेते हैं, देखिए, इसको operate करने के लिए सबसे पहले इस contactor में power supply आना चाहिए, ठीक है, इसमें power supply आने पर ही एनो contact बनेगा, ठीक है दोस्तों, अब यह जो contactor है, इसमें power supply कब आएगा, तो देखिए, यहाँ पर दो एनो contact उपयोग किया गया, ठीक है, अब इन दोनों में से कोई भी एक NC बनता है, तो यह जो contactor है, वो चालू होया, ठीक है, तो देखते हैं, यह एनो contact किस का है, तो देखिए, यहाँ पर लिखा है, के वान देश एटू, यह जो एनो contact है, वो इस contactor का, यानि की holding circuit बनाया गया, ठीक है, ठीक है, तो अब यह जो contactor है, इसको चालू करने के लिए, यह वाला जो एनो contact है, उसको NC बनना जरूरी है, ठीक है, तो यह NC कब बनेगा, दो और जो पंप है, उसको start करने के लिए, इस contactor को चालू करना पड़ेगा, और जैसे यह वाला contactor चालू होती है, तो क्या होगा, दोस्तों देखिए, यह जो एनो contact है, वो NC बन जाएगा, और NC बनने पर power supply इस contactor में चली आएगी, अब जैसे यह जो एनो contact था, NC बनता है, तो क्या होगा, हमारा जो timer था, उसमें power supply जाना बंद हो जाएगा, ठीके दोस्तों, अब देखिए, इस सरकीर को हमने पर लिए, यह जो contactor था, वो कैसे काम करेगा, उसके बारे पर लिए, अब बच्चा कौन सा हमारा timer बच्चा, ठीके, टाइमर कैसे operate होगा, तो देखिए, य आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो no contact था, उसके सामने location लिखा गया है, एंसी contact के सामने location नहीं लिखा गया है, ठीके दोस्तों, इससे हमें मालूम चलता है कि यह जो timer है, इसका no contact उप्योग किया गया, ठीके दोस्तों, अब जो हमारा on delay timer होता है, उसके पारे में आपको जो अजलरी contact है, वो change होते हैं, ठीके दोस्तों, तो यह जो timer था, उसमें power supply आने पर क्या होगा, इसके जो अजलरी contact है, वो change होगे, change कब होगे दोस्तों, देखिए, वो कुछ समय बाद होगा, समय कितना depend करता हो, अब यो समय है, वो depend करेगा कि हम setting कितने की है, ठीके दोस् 4G, यानि कि, इस timer का एने contact का उप्यों, page number 3 पे, 4G location पे उप्यों किया गया, ठीके, तो यह हमारा page number 3 है, और 4G, यानि कि, यह हमारा timer का हो गया, ठीके, अब जो हमारा timer में power supply आती है, और उसका countdown complete होता है, तो क्या होगा, इसका एनो contact, एनो से NC बन जाएगा, और power supply यहां से flow होते हुए, इस pump में चली जाएगी, ठीके, दोस्तों, यानि कि, यहां पर क्या गया गया, दोस्तों, देखिए, जैसे हम start push button को press करते है, तो क्या होगा, हमारा जो fan है, वो start हो जाती है, ठीके, उसके साथ साथ में हमारा timer है, उसका countdown भी start हो जाएगा, ठीके, अब timer के countdown complete हो क्या होगा, यहां से power supply flow होते हुए, इस contactor में चली जाएगी, अब यह जो contactor है, वो हमारा pump को start करने का contactor है, ठीके, तो इसमें power supply आते ही, क्या होगा, हमारा pump भी start हो जाएगा, ठीके, दोस्तों, यह जो हमारा contactor था, इसका जो एनो contact है, यह वाली, उसका उप्योग page number one पे किया गया, और वो भी timer को interlock करने के लिए, ठीके, अब जैसे हमारा pump चालू होता है, यानि कि यह जो pump था, उसको start होने पर क्या होगा, यह जो एनो contactor वो एनो से एनसी बन जाएगा, ठीके, एनसी बनते ही, क्या होगा, इस contactor में power supply आ जाएगी, और इसमें power supply आने पर क्या ह हमारा जो timer है, वो के बार एक बार work करेगा, और एक बार work करने के बार उस timer में power supply जाना बंद हो जाएगी, ठीके दोस्तों, अब हमने इतना circuit को पढ़ लिए, ठीके दोस्तों, आप देखिए, यहाँ पर दूसरा circuit है, अब यहाँ पर एक एनो contact यूश किया गया, अब यह ज करेंगे, इसका location मेच करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा, ठीके, K1-C, यानि कि यह वाला contactor जो है, उसका एनो contact यहाँ पर उप्योग किया गया, ठीके, जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि यह जो contactor है, वो का बोपरेट होगा, जब हमारा motor trip होती है, दोस्तों, हमारा ज होने पर क्या होगा, power supply यहाँ से flow होगा, और इस contactor में चली आएगी, इस contactor को चालू होने पर क्या होगा, इसके जितने भी अजलरी contact है, यानि कि अनो contact और NC contact, वो जो contact है, वो change होगे, इस contactor का अजलरी contact तीन जगा उप्योग किया गया, ठीके, एक तो हमारा 1-6C पर उप् हमारे जो fan 1 है, वो trip होने पर यह वाला indication lamp glow करने लगेगा, ठीके, अब देखिए, अब दूसरा अनो contact जो था, वो second page भी उप्योग किया, 2-2F ठीके, तो second page ओपन कर लेते हैं, अब देखिए, 2F, यानि कि यहाँ 2 हो गया, यह हमारा 2 हो गया, और F हो गया, यानि कि यह वाल contactor था, वो हमारा fan 2 को on करने के लिए contactor था, यानि कि हमारा fan 1 है, वो trip होने पर तुरंटी fan 2 on हो जागा, ठीके, सेम चीज हमने थोरे देर पहले देखे थे, यह हमारा fan 2 trip होता है, तो fan 1 automatically on हो जाती थी, ठीके, अब देखिए, यह जो contactor है, इसका no contact एक और उप्योग किया ग NC बन जाएगा, ठीके, और यहां से क्या होगा power supply flow होगा, और यहां पर आके hooter में चलियागी, ठीके, यानि कि यहां पर एक alarm जनरेट होगा, तो दोस्तों यहां पर जो page number 1 था, इसमें जितने भी circuit है, हमने उसको पर लिया, ठीके, अब आते हैं page number 2 पे, page number 1 और page number 2 परता नहीं हो, ठीके, तो इसको हम skip करते हैं, दोस्तों इस वीडियो का पीडियाफ फाइल याड़ी आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो उसका link में description में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे क्लिक करके उस पीडियाफ को डाउनलोड कर सकते हैं, दोस्तों उस पीडियाफ को डाउनलोड करने के लिए आपको थोड़ा सा charges भी देना पड़ेगा, दोस्तों उस वीडियाफ फाइल को डाउनलोड करके एक वार जरूर revise कर लिजिएगा, इससे ही benefit यह होगा कि आप दुबारा electrical circuit की स्वागा से पढ़ते हैं, उसको कभी नहीं बोलोगे, तो प्रीज उस इसको चालू और बन करने के लिए यहाँ पे control circuit को बनाया गया, ठीक है, यानि कि किस condition में on होना चीए और किस condition में बन होना चीए उसके लिए control circuit बनाया गया, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों देखिए, यहाँ पे face supply और neutral supply यह कहां से आई है, तो ठ पेस 10 है, यानि कि यह वाला जो face supply यह वो page number 2 से आई है, तो देख लेते हैं, देखिए, यहाँ पे यह हमारा page number 2 है, और 10A ही यह है location ठीक है, यानि कि यह जो हमारा face supply और यह जो neutral supply ता, वो हमारा page number 3 पे चली गई है, ठीक है, अब देखिए, यह जो हमारा face supply था, उसमें एक fuse को connect किया गया है, ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे एक fuse को connect करके, power supply overall relay के NC contact में चली जाती है, ठीक है दोस्तों, उसके बाद में एक stop push बटन का उप्योग किया गया है, अब जो हमारा stop push बटन है, उसके outgoing terminal से power supply अलग-अलग distribute हो जा रही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं क कि यहाँ पे दो selector switch का उप्योग किया गया है, दोस्तों, यहाँ पे केवल एक selector switch का उप्योग किया गया है, कैसे दोस्तों, मैं आपको explain करता हूँ, ठीक है, अब क्या होता है, दोस्तों, दिखे, selector switch को हम अलग-अलग position पे select करके controlling करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा एक line दिखाए गया यह वाली line अब यदि हम selector switch को manual में select करते हैं तो क्या होगा power supply यहां से flow होगा ठीक है और यदि हम selector switch को auto में select करते हैं तो क्या होगा power supply यहां से flow होगा यानि कि auto में select करने पर यह वाला circuit काम करेगा और manual में select करने पर यह वाला circuit काम करेगा ठीक है इसका मत पीडिया फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका link मैं description में दे दिया हूँ आप वहाँ पे click करके इस वीडियो का पीडिया फाइल डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए दूस्तों आगे बढ़ते हैं यह जो हमारा pump था उसको start करने के लिए यहाँ पे दो option दिया गया है पहला तो manual और दूसरा auto आप यदि हम manual select करते हैं तो दोस्तों देखें यह जो pump है उसको start करने के लिए हमें इस push बटन को प्रेस करना पड़ेगा इस push बटन को प्रेस करके हम इस contactor को चालू कर सकते हैं ठीक है अब जैसे हमारा contactor चालू होती है तो यहाँ पे पांच अजलरी contact यूज किया गया है ठीक है यह हमारा 3 है और यह हमारा F1 इन दोनों को match करेंगे तो यहाँ पे आते हैं ठीक है यह जो एनो कोंटेक्टर है वह इस contactor का है यानि कि जैसे हमारा contactor ओन होती है तो तुरंत यह एनों से NC बन जागा और power supply क्या होगा यहाँ से flow होते हुए इस contactor में चली जाएगी यहाँ प contactor on होती है तो तुरंती हमारा यह जो indication lamp है वह on हो जाएगा ठीक है उसके बार में एक NC contact है वह भी इसी page में उप्यों किया यहाँ पर अब क्या होगा दोस्तों देखिए यह जो हमारा contactor है यादी बंद रहता है तो क्या होगा यह indication lamp जलते रहेगा क्यों जलते रहेगा क्यो अब आगे बढ़ते हैं अब देखिए तीसरा contact कहां उप्यों किया तो पेज नंबर 1 पे ठीक है पेज नंबर 1 पे 4H location है तो पेज नंबर 1 उपन कर लेते हैं यह हमारा page नंबर 1 है और 4H location यानि कि यह वाली ठीक है इसके वारे में मैं आगे आगे आपको बताए था कि जैस लोकेशन यह वाली है ठीक है तो यहां पर same to same circuit बनाया गया था ठीक है तो same work करेगा जैसे हमारा pump three own होता है तो क्या होगा एनो से nc बन जाएगा और इसके चालू होने पर क्या होगा कि यह जो nc contact था वो एनो बन जाएगा ठीक है जो दोस्तों तो यहां पर हमारे जितने स्विच को और च्टो बेतने हैं तो दहीं यहां पर timer का अंच कॉल किया गया है कój सी यहां पर यहां पर तो ही वाला टाइमर यह स्टार्ट होती है तो यह स्ट्राइब में पाउर्स फ्लाई आने पर क्या होता है उसका काउंड़ाउ चलू होने पर क्या होगा होगा? यहां किवच आगेudस प्राइभा स्ट्रेक्ट होने एक कंपो होगा? यह जो contact है वो यहां पर आके connect हो जाएगा और power supply यहां से flow के इस pump को start कर देगा यानि कि auto position पर select करने पर timer के दोड़ा यह pump start होगा और manual पर करने पर हमें push button को press करके start करना पड़ेगा तो इसके हम skip कर देते हैं चलिए आगे बरते हैं अब देखिया यहां पर एक अजलाडी कोंटेक्टर का उप्योग किया गया थिक क्या आईगा तो यहां पर औलोड वह यह का य्जिदि ट्रिप होता है तो क्या होगा यह जो एनव कोंटेक्ट है वह एनव से एंसी बन और जैसे इसमें पाउस अप्लाई आती है तो इसका अजलारी कॉंटेक्ट दो जगा उप्योग किया गया ठीक है यह दोनों को दोनों चेंज हो जाएंगे तो पहला कहां पर चेंज होगा दोस्तों देखिए पहला तो 3-6B में उप्योग किया पेज नमर थी तो यही है शिक् बप्योग किया तो पेजfalण फोन ओपेडन करते हैं ठीक है लोकेश्न फोन फोन सी यानिकी ये वाला ठीक है यानिकि ज्यासे हमारा कॉंप контक है वह न से एन सी बन जाएगा ठीक है और यहां से फिलो हूत है उस हूतर में चली आइग ठीक है और जो हमारा हूतर है वह अलं यहां पर जो अलाम सर्कुट यहां पर इस हुटर को अन करने के लिए उप्योक के गए यह जो हमारा हुटर है वह कब अलाम करेगा, बंध हो जाएगा उसके लिए इस कंट्रोल सर्कूट बनाए गया जैसे कि मैंने आपको बता है था कि यह जो हमारा एन-o-contact है वह फेन-1 के के टीक eh यहां से फ्लोव होते दो सीधे इस हूटर में चलिए और जो हमारा प्लाऍक अलाम करने लगता है इसको रिषेट करने के लिए यहां पर उए पस बटन पुस्छ बूटन चीह stellS अब जैसे इस push button को press करते हैं तो क्या होगा power supply यहां से flow होते हुए इस contactor में चली जाएगी ठीक है यह auxiliary contactor है ठीक है दोस्तों अब जैसे इस contactor में power supply जाती है तो क्या होगा यहां पर इसके जो auxiliary contact है वो change होगे पहला तो no contact है उसका उपयोग page number 4 5F location पर उपयोग किया है ठीक ह यानि कि यह जो no contact है वो no से nc बन जाएगा ठीक है जैसे इस contactor में power supply आती है तो यह जो no contact है वो no से nc बन जाएगा और power supply यहां से flow होते हुए यहाँ पर चली आगए यहाँ पर चली आगए यदि हम इस push button को release भी कर देते हैं तो क्या होगा power supply यहां से continuously flow होते रहेगा ठीक और जो हमारा hooter alarm कर रही थी वो alarm करना बन निकर देगा तो दोस्तों कुछ इस वाका से हम electrical circuit diagram को read करते हैं दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो please इस वीडियो पर like और comment जरूर कर दीजिएगा दोस्तों आपके comment और like की मुझे motivate करते हैं कि मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाओं तो दोस्तों like, share, comment करना बिल्कुल ना भूलिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe भी कर लीचेगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवादू